इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमें बहुत सारे मैसेज आते हैं, बट कभी-कभी हमें मैसेजेस की नोटिफिकेशन हमें नहीं मिल पाती लॉक स्क्रीन के अंदर भी, और लॉक स्क्रीन की जो नोटिफिकेशन ऊपर से उतरती है वहाँ पर भी। तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं कि हमारी नोटिफिकेशन, हमारी मैसेज की नोटिफिकेशन ही हमें शो नहीं कर पाती है आईफोन के अंदर। तो उसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, ये हमारी ना नोट वर्किंग रहती हैं सारी नोटिफिकेशंस। तो इसके लिए यहाँ पर आपको सेटिंग्स में जाना पड़ेगा सबसे पहले, और सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर आपको नीचे जाना पड़ेगा। नीचे जब आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको मैसेजेस दिखाई देंगे, तो इसे खोल लेना होगा आपको यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगा मैसेजेस, ठीक है, सारे के सारे मैसेजेस। तो यहाँ पर मेंटेनेंस नोटिफिकेशन को यहाँ पर आपको अलाउ करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ से बैक ला दीजिए, ठीक है। और फिर यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, फिर यहाँ पर आपको जाना पड़ेगा नोटिफिकेशंस में यहाँ पर, ठीक है। तो नोटिफिकेशंस को खोल लेना है एंड उसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई दे जाती हैं बहुत सारी। तो उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे जाना है थोड़ी सी, और यहाँ पर आपको मैसेजेस दिखाई देंगे। तो मैसेजेस में आपको जाना है और मैसेजेस में जाने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगी अलाउ कॉल्स। तो ये बंद नहीं होनी चाहिए वरना आपकी नोट वर्किंग दिखाएगी सारी नोटिफिकेशन। तीनों पर टिक लगा हुआ रहना चाहिए, लॉक स्क्रीन, नोटिफिकेशन सेंटर्स और बैनर, ठीक है। तो इतना आपको करना है यहाँ पर, और बाकी सेटिंग्स मत करिएगा, ठीक है। इतना ही करने के बाद फिर यहाँ से बैक लाइएगा, बैक लाइएगा, फिर जनरल में जाइएगा और उसके बाद यहाँ पर अपने फ़ोन को एक दफ़ा शट डाउन करके रीसेट कर लेना है, स्टार्ट कर लेना है। फिर आपकी जो प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो ये प्रोसेस रहता है इसका। अगर यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।